नमस्कार, आप देख रहे हैं Desh Rojana. मैं हूं बेनजीर हाशमी। बुलेटिन में शुरुआत करेंगे दिन भर की कुछ ताज़ा सुर्खियों के साथ, फिर बात करेंगे हरियाणा की खास खबरों की। लोकसभा में राहुल की स्पीच पर हंगामा, कहा अभिमन्यु को 6 लोगों ने मारा था, आज मोदी समेत 6 लोगों ने देश को चक्रव्यूह में फंसाया है। दिल्ली कोचिंग हादसे में एक इंजीनियर टर्मिनेट तो एक किया गया सस्पेंड, अब तक 7 लोगों को किया गया गिरफ्तार। वहीं एमसीडी के खिलाफ भाजपा ने किया जोरदार प्रदर्शन, पुलिस ने चलाई वाटर कैनन। हिमाचल में फटा बादल, लैंडस्लाइड से एक की हुई मौत, 80 सड़कें हुई बंद। तो वहीं एमपी में नर्मदा उफान पर आज 15 राज्यों में अलर्ट जारी। सुप्रीम कोर्ट ने शराब नीति मामले में दिल्ली के पूर्व उप मुख्यमंत्री मनीष सिसोदिया द्वारा दायर याचिकाओं पर सुनवाई 5 अगस्त तक टाली, आज होनी थी सुनवाई। मुख्तार के भाई अफजल अंसारी की नहीं जाएगी सांसदी, इलाहाबाद हाईकोर्ट ने गाजीपुर कोर्ट का फैसला पलटा, 4 साल की रद्द की सजा। बिहार में आरक्षण कोटा बढ़ाने का फैसला भी रहेगा रद्द, हाईकोर्ट के फैसले पर तुरंत रोक से सुप्रीम कोर्ट का इनकार, सरकार ने लगाई है अर्जी। बात करें सोने चांदी के भाव की तो सोना 663 बढ़कर 68,794 पर आया, तो वहीं चांदी 929 चढ़कर 82,200 रुपए प्रति किलो बिक रही। कैरेट के हिसाब से देखें सोने चांदी की कीमतें। आज शेयर बाजार ऑल टाइम हाई से गिरा, सेंसेक्स 23 अंक की तेजी के साथ 81,355 पर बंद हुआ, वहीं निफ्टी भी फ्लैट पर रही। तो ये थी दिन भर की कुछ ताज़ा सुर्खियां। अब बात करते हैं हरियाणा की कुछ खास खबरों की। हरियाणा विधानसभा चुनाव की तैयारियों को लेकर भाजपा प्रदेश अध्यक्ष मोहनलाल बडोली ने कहा कि भाजपा के लाखों कार्यकर्ता जनता के बीच में रहकर जनता के सुझाव लेकर संकल्प पत्र तैयार करेंगे। वही संगठन को मजबूत करते हुए कार्यकर्ता चुनाव को लेकर देश की मजबूती के लिए काम करेंगे। दरअसल बता दें कि भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष मोहनलाल ने कांग्रेस पर निशाना साधते हुए कहा कि कांग्रेस गुटबाजी का शिकार है और भाजपा परिवार की तरह कार्य करती है। भाजपा जनता के सुझावों से एक संकल्प तैयार करेगी, जहां की जनता जो कार्य चाहती है सरकार उसी प्रकार से कार्य करेगी। बताते चले कि बडोली करनाल में भाजपा कार्यालय कर्ण कमल पहुंचे। इस मौके पर प्रेस कॉन्फ्रेंस में उन्होंने कहा कि 23 जुलाई को वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन ने बजट पेश किया है। देश को 2047 तक विकसित बनाने का जो संकल्प लिया गया है और ये बजट उसी संकल्प का हिस्सा है। लोगों को सभी योजनाओं का सीधा लाभ मिलेगा। महिलाओं, युवाओं, गरीबों, किसानों को सीधा लाभ मिलेगा। इस बजट की तुलना जब कांग्रेस के कार्यकाल से करेंगे तो सही जानकारी होगी कि इससे 3 गुना बजट बढ़ाया गया है। देश के हर जिलों को नेशनल हाईवे से जोड़ने का कार्य हो या फिर युवाओं को रोजगार देने के लिए बहुत कार्य किए गए हैं। 4 करोड़ 1 लाख युवाओं को रोजगार दिए जाने की योजना है। महिलाओं को लखपति दीदी बनाने की योजना है। ये बजट प्रशंसनीय है।
haryana के पूर्व सीएम भूपेंद्र सिंह हुड्डा को विधानसभा चुनाव में बागियों से आस है। दरअसल कांग्रेस से टिकट न मिलने पर जिन नेताओं ने पार्टी छोड़कर और दूसरी पार्टियों में शामिल होकर कांग्रेस कैंडिडेट के खिलाफ ही चुनाव लड़ा, अब वह नेता फिर से कांग्रेस में शामिल होने के लिए सक्रिय हो गए हैं। आपको बता दें कि नेता इन दिनों कांग्रेस के पूर्व सीएम के साथ नजर आ रहे हैं। वहीं हुड्डा भी इन्हें पूरा भाव देते दिख रहे हैं और मंच से लेकर प्रेस कॉन्फ्रेंस तक ये साथ लेकर चल रहे हैं। दरअसल हिसार के नलवा हलके में हुए प्रदेश स्तरीय गुरु दक्ष प्रजापति सम्मेलन में हुड्डा को ऐसे ही नेता घेरे रहे। इसमें नलवा से पूर्व विधायक संपत सिंह, बरवाला के पूर्व विधायक रामनिवास घोड़ेला, नारनौंद से पूर्व विधायक राम भगत शर्मा, सांसद जयप्रकाश जेपी और पूर्व विधायक कुलवीर बेनीवाल शामिल है। बताते चले कि ये नेता एक बार फिर अपने अपने विधानसभा से टिकट पाने की जुगत में है। भैया ऐसे में पार्टी के लिए ग्राउंड स्तर पर मेहनत कर रहे वर्करों को निराशा हाथ लग रही है। जूनियर कोच यौन शोषण मामले में फंसे haryana के पूर्व खेल मंत्री संदीप सिंह के खिलाफ चंडीगढ़ जिला अदालत में केस चल रहा है। वहीं सोमवार को अदालत में आरोपी पूर्व मंत्री संदीप के खिलाफ आरोप तय कर दिए गए हैं। आपको बता दें कि संदीप के खिलाफ आरोप तय करने की कार्रवाई में ही लगभग 1.5 साल से ज्यादा का समय लगा है। वहीं अब इस मामले में संदीप के खिलाफ केस चलेगा। गौरतलब है कि 26 दिसंबर 2022 को जूनियर महिला कोच ने haryana के मंत्री संदीप सिंह के खिलाफ यौन उत्पीड़न सहित अन्य आरोप लगाते हुए चंडीगढ़ पुलिस में शिकायत दी थी। जांच के बाद 31 दिसंबर को संदीप के खिलाफ आईपीसी की धारा 342, 354, 354A, 354B, 506 के तहत पुलिस ने केस दर्ज किया था। इसके बाद डीएसपी सुपरविजन में मामले की जांच के लिए विशेष जांच टीम एसआईटी गठित की गई थी। अखिल भारतीय कांग्रेस कमेटी की राष्ट्रीय महासचिव, उत्तराखंड की प्रभारी एवं सिरसा की सांसद कुमारी शैलजा ने भाजपा पर जुबानी हमला बोलते हुए कहा कि अब बदलाव का समय आ गया है। प्रदेश की जनता ने 10 सालों से भाजपा के कुशासन में बहुत तकलीफें झेली हैं। आपको बता दें कि उन्होंने कहा कि अब 2 महीने बाद प्रदेश में विधानसभा चुनाव होने हैं और अब प्रदेश की जनता बदलाव के मूड में है। दरअसल शैलजा ने लोगों से अपील की है कि इस बार भाजपा का तख्ता पलटकर कांग्रेस के हाथ का साथ देना होगा। बताते चले कि वह कांग्रेस जन संदेश यात्रा के दूसरे दिन रविवार को बरवाला की नई अनाज मंडी में जनसभा को संबोधित कर रही थी। तभी उन्होंने कहा कि आपका प्यार व आपका साथ हमेशा मिलता रहा है। इस बार लोकसभा चुनाव में प्रदेश में 10 में से 5 सीटें कांग्रेस ने जीतकर ये साबित कर दिया है कि लोग भाजपा से तंग आ चुके हैं और उनका विश्वास कांग्रेस पार्टी में है। बीजेपी पर हमला बोलते हुए कुमारी शैलजा ने कहा कि 10 सालों में प्रदेश बेरोजगारी में नंबर 1 हो गया है।
haryana सरकार द्वारा शुरू की गई हैप्पी कार्ड योजना एक बहुत ही खास पहल बताई जा रही है। दरअसल हैप्पी कार्ड परियोजना के तहत अंत्योदय परिवारों को haryana रोडवेज की बसों में फ्री में यात्रा कराने की सुविधाएं मिलेंगी। haryana में हैप्पी कार्ड परियोजना पूर्व मुख्यमंत्री मनोहर लाल ने 7 मार्च 2024 में शुरू की थी। वहीं आपको बता दें कि haryana रोडवेज बसों में मुफ्त यात्रा करने के लिए ई टिकटिंग प्रणाली से जोड़ा एक स्मार्ट कार्ड भी जारी किया जाएगा। कार्ड के माध्यम से लाभार्थियों को प्रतिवर्ष 1000 किलोमीटर मुफ्त यात्रा कर सकते हैं। बताते चले कि haryana के 22,89,000 परिवारों को इस योजना का लाभ दिया जाएगा। साथ में ये भी बता दें कि इस कार्ड के लिए एक लाभार्थी को 50 रुपए का शुल्क चुकाना होगा। साथ ही कार्ड की लागत 109 रुपए है और वार्षिक रख रखाव शुल्क 79 रुपए है। haryana सरकार के द्वारा इस योजना के तहत लगभग 600 करोड़ रुपए खर्च किए गए हैं। इस योजना का लाभ केवल haryana की रोडवेज बसों में ही मिल सकेगा। तो ये थी दिन भर की कुछ ताज़ा सुर्खियों के साथ haryana की खास खबरें। कल फिर होगी मुलाकात ऐसी ही कुछ खास खबरों के साथ। तब तक के लिए बने रहिए हमारे साथ और देखते रहिए Desh Rojana. नमस्कार।